हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर फिफ्थ की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है विंटर season. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Question one is state the right और रॉन्ग। यहाँ पर बच्चों बताना है कि सही है या गलत है। First is marigold and rose flowers bloom during winter season. सर्दियों के मौसम में गुलाब और गेंदे के फूल खिलते हैं, तो बच्चों सही है। We wear sweaters in summer. हम समर में यानी कि गर्मियों में स्वेटर्स पहनते हैं, तो बच्चों गलत है, हम सर्दियों में पहनते हैं। The weather is hot in winter. सर्दियों में मौसम गर्म होता है, तो बच्चों ये रॉन्ग है, गलत है। Gloves keep our hands warm. दस्ताने हमारे हाथों को गर्म रखते हैं, तो बच्चों सही है। We eat watermelon in winter. हम सर्दियों में तरबूज खाते हैं, तो बच्चों ये फॉल्स है, रॉन्ग है। Question two, fill in the blanks. यहाँ पर ब्लैंक्स को फिल करना है। फर्स्ट इज इन विंटर, सर्दियों में the sun rises late और अर्ली इन द मॉर्निंग. सुबह को लेट निकल या फिर जल्दी निकलता है सूर्य, तो लेट निकलता है। सेकेंड इज सरसों का साग is eaten in the winter और समर season. सरसों का साग किस season में खाया जाता है, विंटर में या समर में? तो विंटर में खाया जाता है, यानी कि सर्दियों में। The best time in winter is night और आफ्टरनून। सर्दियों में सबसे अच्छा टाइम कब का होता है? आफ्टरनून का, दोपहर का। Next is in Delhi, Delhi में जुलाई और जनवरी is the month of bitter winter. बहुत ही कड़ाके की जो ठंड पड़ती है वो किस महीने में पड़ती है, जनवरी में या जुलाई में? तो जनवरी में पड़ती है। इन द विंटर, सर्दियों में पीपल यूज, लोग क्या यूज करते हैं? बेडशीट और quilt cover up themselves in the night. रात में अपने आप को ढकने के लिए किसका यूज करते हैं, बेडशीट का या फिर क्विल्ट का? तो किसका करते हैं बच्चों? क्विल्ट का करते हैं। अब है question number three, look at the given picture carefully. बच्चों दी गई पिक्चर को ध्यानपूर्वक देखिए and complete the sentences given below, और नीचे दिए गए सेंटेंस को कंप्लीट करिए। तो बच्चों ये जो चित्र है ये कब का है? ये विंटर season का है, सर्दियों का है। This painting is related to the season. ये जो पेंटिंग है किस season से रिलेटेड है? विंटर से, यानी कि सर्दियों से। Some people are warming themselves. कुछ लोग यहाँ पर अपने आप को किससे गर्म कर रहे हैं? बाई फायर, आग से, यानी कि आग से अपने हाथों को सेक कर अपने शरीर को सेक रहे हैं, हाथों को सेक रहे हैं। There are man in this picture. कितने मैन हैं, यानी कि आदमी इस पिक्चर में कितने हैं? टू हैं। There are women in this picture, और कितनी वीमेन्स हैं, औरतें कितनी हैं? टू हैं। यहाँ पर भी टू लिखेंगे।
Question four is draw a picture of an object related to winter season and colour it. बच्चों, सर्दियों से संबंधित आप कोई भी एक ऑब्जेक्ट की पिक्चर ड्रॉ करेंगे और उसमें कलर फिल करेंगे। तो बच्चों, जैसे कि यहाँ पर वुलन का कैप है, वुलन ही यहाँ पर मफलर है और वुलन ही ग्लव्स हैं। तो बच्चों, आप इनमें से किसी की भी पिक्चर ड्रॉ करेंगे और उसमें सुंदर से रंग भरेंगे। अब है बच्चों लाइफ स्किल डिजास्टर मैनेजमेंट, आपदा प्रबंधन। क्वेश्चन है look at the picture given below, नीचे दी गई पिक्चर को देखें। Write what step we should take when earthquake strike. जब भूकंप आता है तो हमें कौन-कौन से स्टेप लेने चाहिए। Do not be panic when an earthquake strike. जब भूकंप आता है तो उसके आने पर डरे नहीं। Rush out towards the open field, खुले मैदान की तरफ निकल जाएं। Stand close to the wall in the corner of the room, कमरे के कोने में दीवार से सटकर खड़े हो जाएं। सिट अंडर द टेबल, और टेबल के नीचे बैठ जाएं। तो बच्चों, आप यहाँ चित्र में देख रहे हैं, इसी तरीके से आप टेबल के नीचे बैठ जाएं और टेबल को कसकर पकड़ लें। अब है बच्चों संस्कार शाला। Hard work keeps the wrinkles out of the mind and spirit. कठिन परिश्रम दिमाग और आत्मा से झुर्रियों को दूर रखता है। Food and drink, red coloured vegetables and fruits like apple, tomato, strawberry, plum etcetera. आज बच्चों, आज आप भोजन में लेंगे लाल रंग की सब्जियां और फल जैसे कि सेब, टमाटर, स्ट्रॉबेरी, प्लम यानी कि बेर आदि। Activity is collecting photographs of monuments in Delhi. बच्चों, आप दिल्ली में जितने भी स्मारक हैं उनकी पिक्चर्स को कलेक्ट करेंगे, इकट्ठा करेंगे। तो बच्चे जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं इंडिया गेट है, ये है कुतुब मीनार, ये है लाल किला। तो सभी बच्चे ऐसे ही जो बाकी स्मारक हैं और इनकी भी फोटोज़ को कलेक्ट करेंगे। Next is game which of us jumped long, हम में से कौन लंबा कूदे। Daily routine, include the following habits in your daily routine. बच्चों, दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में सम्मिलित करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, एक दिन में दो बार ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना स्नान करें। Drink plenty of water and eat a balanced diet, संतुलित भोजन करें और पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने फेस को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और लगातार अपने हाथों को धोते रहें। Complete your homework on time, अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.